नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और आज आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूँ कि विभिन्न ग्रहों के गोचर से मिलने वाले फल, यानी जो डिफरेंट ग्रह हैं हमारे, सूर्य पर्यंत, शनि तक, राहु तक, केतु तक, ये डिफरेंट राशियों से निकलकर डिफरेंट राशियों में जाते रहते हैं, ये हम लोग सब जानते हैं। तो इनके क्या फल होते हैं उस गोचर से इंसान के ऊपर, वो देखने वाली बात होती है कि एक इंडिविजुअल के ऊपर कैसे फल इन चीज के मिलते हैं। देखा जाए तो वही है गोचर, चंद्रमा से जो गोचर होता है, कहते हैं चंद्रमा मनसो जा, तो चंद्रमा से गोचर लगाया जाता है कि जन्मकालीन चंद्रमा से, यानी जन्म का समय चंद्रमा आपका जिस राशि में बैठा है उस राशि से ये कहां कहां किस किस स्थान में गोचर कर रहे हैं ये डिफरेंट ग्रह, ये देखा जाता है। और उस राशि से डिफरेंट डिफरेंट ग्रह जहां जिस स्थान में गोचर कर रहे होते हैं उस स्थान के रिजल्ट्स होते हैं कि कैसे कैसे फल मिलेंगे उस स्थान के, वो मैं आपको आज बताऊंगा। तो सबसे पहले शुरू करते हैं सूर्य से कि सूर्य के फल कैसे होते हैं। विभिन्न भावों में जब सूर्य गोचर करता है जन्मकालीन राशि से, मान लीजिए किसी कुंडली में वृष राशि में चंद्रमा है किसी का, यानी किसी की राशि वृषभ राशि है, तो प्रथम स्थान में सूर्य जब वृषभ राशि में आएगा तो वो कहलाएगा कि प्रथम स्थान में आया है। जब मिथुन राशि में आएगा तो वो कहलाएगा कि द्वितीय स्थान में आया है। अगर चंद्रमा किसी की कुंडली में वृषभ राशि में है और सूर्य वृषभ राशि में प्रवेश करता है तो हम कहेंगे कि जन्मकालीन चंद्रमा से पहले स्थान में प्रवेश उसने किया है, और मिथुन राशि में प्रवेश करता है तो हम कहेंगे जन्मकालीन चंद्रमा से द्वितीय स्थान में उसने प्रवेश किया है। इसी प्रकार प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, षष्ठ, ये सारे हम लोगों को गिनने चाहिए एक से लेकर बारह भाव तक। अब सूर्य का भिन्न भिन्न स्थानों में क्या फल होता है ये हम आपको बताते हैं। देखिए, सूर्य अगर आपके जन्मकालीन राशि जहां पर है उससे पहले स्थान में गोचर करता है सूर्य, जहां पर आपकी जन्मकालीन राशि है उस स्थान में गोचर करता है सूर्य, तो क्या होता है, धन खर्च होता है, जातक क्रोध करता है, यात्रा कराता है और मनुष्य को बहुत परेशान करके रखता है। तो पहले स्थान में गोचर, जन्मकालीन चंद्रमा जहां है कुंडली में, उस राशि से सूर्य का गोचर अच्छा नहीं होता, वो जातक से परिश्रम करवाता है, धन खर्च करवाता है, क्रोध दिलवाता है जातक। अब जन्मकालीन राशि जहां पे है उससे दूसरे भाव में सूर्य का गोचर हो तब क्या होगा, तब भी धन का नाश होता है, क्योंकि दूसरा भाव धन का भाव होता है। पारिवारिक संबंध खराब होते हैं क्योंकि वो परिवार का भाव भी होता है, कुटुंब का भाव भी होता है। मनुष्य जिद्दी हो जाता है, खाने में उसका मन नहीं लगता क्योंकि वो खाने पीने और भोजन का भाव भी है।
अब अगर सूर्य जन्मकालीन चंद्रमा जहाँ बैठा हुआ है उस राशि से तीसरे स्थान में गोचर करता है, तब क्या होता है? तीसरे स्थान में आता है तो यह गोचर बहुत अच्छा होता है। तो ऐसे में स्थान की प्राप्ति होती है, धन संग्रह से हर्ष होता है, पराक्रम बढ़ता है इंसान का, भाई बहनों से रिलेशंस अच्छे होते हैं, शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है, नौकरों से आपके अच्छे रिलेशंस होते हैं, लेबर से आपके अच्छे रिलेशंस होते हैं, क्योंकि जो भी तीसरे भाव से हम चीजें देखते हैं उन सबके परिणाम हमको सुखद मिलने शुरू हो जाते हैं। अब चौथे भाव में अगर सूर्य गोचर करे, जन्मकालीन राशि जहाँ पर है उससे चौथे भाव में गोचर करे तब तो सुख के कार्य में बाधा हो, मानसिक अशांति हो जाए। पांचवें भाव में गोचर करे तो मन में शोभ हो, संतान से पीड़ा हो, मानसिक विकलता हो, विवेक बुद्धि में थोड़ी कमी हो, ये प्रॉब्लम हो सकती है अगर जन्मकालीन राशि से पांचवें स्थान में सूर्य का गोचर होता है। जन्मकालीन राशि से छठे स्थान में सूर्य का गोचर अगर होगा तो वो गोचर अच्छा माना जाता है, तो वो वहाँ रोग का नाश करता है, शत्रुओं का नाश करता है, आपके कर्जे जो ऋण है उनका नाश करता है, आप स्वस्थ रहते हैं, अच्छी नौकरी मिलती है। यानी छठे भाव से संबंधित जो रिजल्ट्स हैं, रोग, ऋण, शत्रु, इन सबका नाश होता है, नौकरी अच्छी मिलती है, कंपटीशन में सक्सेस मिलती है। तो यदि कंपटीशन आपका हो और आपका जो सूर्य है, सूर्य आपके जन्मकालीन राशि से छठे भाव में गोचर कर रहा हो तो आपको हंड्रेड परसेंट कंपटीशन में सक्सेस प्राप्त होगी। सातवें भाव में गोचर कर रहा हो, जिस जहाँ जन्मकालीन राशि है उससे सातवें भाव में अगर सूर्य का गोचर हो तो, तो पेट में प्रॉब्लम हो सकती है, मनुष्य को धन की हानि हो सकती है, वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम हो सकती है, बिजनेस में प्रॉब्लम हो सकती है, बिजनेस पार्टनर से लड़ाई झगड़ा हो सकता है, जो भी सातवें भाव से संबंधित चीजें हैं उसके अंदर दिक्कत हो सकती है। और अगर आठवें भाव में गोचर कर रहा हो तो चंद्रमा, सूर्य का गोचर चंद्र का जन्मकालीन चंद्रमा से आठवें भाव में अच्छा नहीं होता, तो वहाँ पर वो रोग उत्पन्न करता है, दीर्घ रोग उत्पन्न करता है, कलह उत्पन्न करता है, पीड़ा उत्पन्न करता है, लड़ाई झगड़ाई लड़ाई झगड़े उत्पन्न होते हैं, विवाद उत्पन्न होता है, अधिकारी वर्ग से भय होता है, उनकी नाराजगी का अंदेशा होता है। ये सारे फल मिलने शुरू हो जाते हैं क्योंकि जो आठवें भाव से फल हमें मिलते हैं। सूर्य का गोचर यदि जन्मकालीन चंद्रमा से नवे भाव में हो तब क्या होता है? तो आपत्ति आती है, भाग्य की हानि होती है, पिता का स्वास्थ्य में नरमी आती है क्योंकि नवे भाव से पिता का स्वास्थ्य भी देखते हैं, प्रिय लोगों से विरह होता है, गुरु से संबंध खराब होते हैं, नवे भाव से गुरु भी देखते हैं।
तो इस तरह की समस्याएं होनी शुरू हो जाती। और अगर सूर्य जन्मकालीन राशि से दसवें भाव में गोचर करे, जहां आपकी जन्मकालीन राशि है, जहां आपका जन्म के समय चंद्रमा है, उस राशि से दसवें भाव में सूर्य गोचर करे तो वो गोचर अच्छा होता है। तो दसवें भाव के रिजल्ट आपको अच्छे मिलेंगे। तो जिस कार्य को आप शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता मिलेगी। नौकरी में आपका प्रमोशन ड्यू है तो आपको प्रमोशन मिलेगा। आपकी नौकरी नहीं लगी है, नौकरी लगने वाली है, इंटरव्यू दे रहे हैं तो आपकी नौकरी लगेगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है सूर्य का गोचर। इसी प्रकार सूर्य यदि जन्मकालीन राशि से ग्यारहवें स्थान में गोचर करे तो अच्छा होता है, स्थान प्राप्ति होती है, लाभ होता है। अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं तो आपका लाभ मिलेगा, आपकी सम्मान में वृद्धि होगी, आपकी जो इच्छाएं हैं, आपकी जो डिजायर्स हैं वो पूरी होंगी, रोग से छुटकारा होगा। लेकिन यदि सूर्य का गोचर जन्मकालीन राशि से बारहवें भाव में हो तो वो अच्छा नहीं होता। बारहवां भाव क्या होता है? व्यय का भाव होता है, तो वो व्यय कराता है बहुत ज्यादा, हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर कराता है, रोग देता है, दोस्तों को दुश्मन बना देता है, इस तरह की समस्याएं वो देना शुरू कर देता है। तो ये चंद्रमा से देखते हैं हम लोग कि चंद्रमा किस राशि में है जन्म की कुंडली में आपके, और उस राशि से सूर्य का गोचर किस राशि में हो रहा है, तो उससे आपको ये फल बताए गए हैं जो बहुत ही सटीक बैठ। तो आशा करता हूं आपको ये समझ में आया होगा। आगे मैं और ग्रहों के फल आपको बताऊंगा। इसके अलावा हम लोग एक astrology का कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं, आप में जो इंटरेस्टेड हो वो ज्वाइन कर सकते हैं, दिए गए नंबर पे संपर्क करके। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।